नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. जो लास्ट का वीडियो दिया था वो वीडियो के ऊपर बहुत सारा लोगों का कंफ्यूजन हुआ है। जैसे कि आ, सर जब हम लोग रिकमेंडेड कर रहे हैं उसमें टेम्पो कुछ चेंज हो जा रहा है, कुछ आ, बज नहीं रहा है, ऐसा भी हो रहा है। जैसे कि फोर्टी फोर में बज रहा है, फोर्टी एट में नहीं बज रहा है, तो इस टाइप का कुछ प्रॉब्लम हो रहा है। एक्चुअली क्या है, जब आप लोग प्रोजेक्ट चालू करोगे, ऐसा नहीं है कोई एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट के ऊपर काम करोगे। अगर प्रोजेक्ट चालू करोगे उस टाइम में आप लोगों को 48 करना पड़ेगा, 48, 24 बीट, 24 बीट और उसका साथ 256 Buffer Size, ठीक है। ये जब चालू करो, मतलब कोई भी ट्रैक हमने लिया नहीं है, कोई भी इधर कोई भी ट्रैक नहीं है, अभी हम चालू कर रहे हैं। ज़्यादातर इफेक्टिव ये होता है सैंपल मतलब ऑडियो काम जब हम लोग करते हैं, जैसे कि कोई गाना चालू कर रहा है, कोई फ्लूट रिकॉर्डिंग कर रहा है, कोई तबला ले रहा है, कोई कोई भी कोई भी अगर लेने के लिए जाओगे तो पहले ही आपको प्रोजेक्ट सेटअप कर देना पड़ेगा। मतलब जब हम लोग प्रोजेक्ट चालू करेंगे उस टाइम में प्रोजेक्ट के अंदर जाके प्रोजेक्ट सेटअप करके हम लोगों को इधर बोल देना पड़ेगा 48,000 होगा, एक नंबर। दो नंबर पॉइंट जो है forty eight thousand twenty four bit इधर से हो गया। अभी रिकॉर्ड करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट के अंदर अगर आप अचानक से टेम्पो मतलब सैंपल रेट को चेंज कर दोगे तो क्या होगा, पुराना जो एग्जिस्टिंग ऑलरेडी रिकॉर्ड हो गया है उसमें हम लोग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसमें करेंगे तो उसका टेम्पो चेंज हो जाएगा, पिच का पिच भी चेंज हो जाएगा, बहुत सारा प्रॉब्लम में प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। नया प्रोजेक्ट में हम बोल रहे हैं, ठीक है, नया प्रोजेक्ट में करो, कोई दिक्कत नहीं है। और कुछ हो रहा है जैसे कि फोर्टी फोर पॉइंट वन में किसी का साउंड बज रहा है, rhythm भी सही तरीके से चल रहा है, ठीक है, मगर जब 48 कर रहा है, 48 हम लोग जब करने के लिए जा रहा है, तब क्या होता है, rhythm थोड़ा चेंज हो जा रहा है, मतलब rhythm इसका ठीक से नहीं बज रहा है। तो इसका कारण जो हो रहा है, बेसिकली हम लोग rhythm प्रोग्रामिंग दो तीन टाइप दो तीन टाइप में करते हैं। जैसे कि लाइव रिकॉर्डिंग भी कर लेते हैं कभी कभी, जैसे कि पैड प्लेयर बजा देते हैं, हम लोग रिकॉर्ड कर लेते हैं एज पर द क्लिक. और और कभी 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 हम लोग ये भी करते हैं, जैसे कि प्रोग्रामिंग कर लेते हैं, कंट्रोल डी कंट्रोल डी मार के उसको रेडी कर लेता है, मिडी में काम करता है। तो ये दो तीन दो तरीका होता है। अभी ये इसमें किसी किसी लोगों का 48 में नहीं बज रहा है और किसी किसी लोगों का 44 में बज रहा है, 48 में नहीं बज रहा है, ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम का कारण जो है, इसका थोड़ा सा हम स्टडी करके देखा है। जैसे कि हम लोग ओनली cubase इंस्टॉल नहीं करते हैं, cubase करता है कभी कभी मशीन में, cubase करता है, Nuendo भी करता है, उसका साथ FL Studio भी करता है, उसका साथ Ableton Live भी करता है, मतलब तीन चार डॉ हम लोगों का मशीन में रहता है।
किसी ना किसी कारण से कोई भी डॉ अपने खुला है, उसका पिछला जो सेटिंग था, जैसे कि मान लीजिए हम FL Studio पहले खुला है एक बार, तो FL Studio में हम सैंपल रेट किया था 48 और 24 बिट। ध्यान से देखिए क्या हम बोल रहे हैं, 48 24 बिट हम लोग खुला है, अभी इसको बंद कर दिया है, अभी इसको बंद करके हम लोग cubase खुला है, तो ये cubase भी ये 48 लेने का कोशिश करेगा, क्योंकि आप लोगों का साउंड कार्ड एक ही है, कंप्यूटर का अंदर साउंड कार्ड एक ही है, आप लोग एक ही साउंड कार्ड यूज़ कर रहे हो। जो साउंड कार्ड पहले कोई डॉ में 24 48 में खुला था, तो अभी हम लोग अगर सी नॉर्मली cubase खोलेंगे नहीं तो Nuendo खोलेंगे, तो उसमें पुराना जो सैंपल रेट दूसरा डॉ में जो हम लोग खुला था वो होने का चांसेस ज़्यादा है। इसीलिए होता है क्या, किसी किसी का मशीन में 48 ही स्टैक्ड हो जाता है, मतलब हम लोग चाहे तो 44 करते हैं मगर फिर भी वो चेंज होकर 48 41 में चला जाता है, ठीक है। तो ये कारण यही होता है बेसिकली। इसका शायद एबल्टन में हम लोग खुला था, एबल्टन में खुलने का बाद एबल्टन में हम लोग 44.1 किया था, तो अभी हम लोग cubase में 48 करने के लिए जा रहा है मगर 48 हो नहीं पा रहा है, मतलब ये 44.1 में ही चला आ रहा है, क्योंकि इसका जो पर्टिकुलर फाइल मतलब इसका जो सिस्टम था वो सिस्टम इसको खींच रहा है। तो इसीलिए मशीन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना पड़ेगा, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है सिस्टम डॉ हम लोग बंद कर देते हैं मगर डॉ का कुछ फाइल्स पीछे में बैकग्राउंड में चलता है, वो बैकग्राउंड हम लोग ढूंढ नहीं पाते किस कौन सा पर्टिकुलरली कौन सा स्ट्रिंग उसका साथ अटैच्ड होके बैठा है, तो वो हम लोग ढूंढ नहीं पाता है। तो इसीलिए अगर रिस्टार्ट कर लोगे तो सबसे अच्छा तरीका होगा, क्योंकि फिर, फिर से दोबारा रिफ्रेश हो जाएगा और आप लोग कोई भी सैंपल रेट में जा सकते हो, 44 में भी जा सकते हो, 48 में भी जा सकते हो, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो मेन जो पॉइंट हमने आप लोगों को बोल रहा है, बेसिकली जब हम लोग प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे उस टाइम में देखना पड़ेगा हम लोगों का सैंपल रेट जो रिकमेंडेड पहले पिछले ट्यूटोरियल में जो दिया था उसमें 48 एंड 24 बिट है कि नहीं है, एक नंबर, और 256 Buffer Size है कि नहीं है, हो गया। अभी सेकेंड ऑप्शन जो है इसमें हम लोग रिकॉर्ड करेंगे, ऑडियो ट्रैक लेकर रिकॉर्ड करेंगे, मतलब ये प्रोजेक्ट हो गया 48,000 का प्रोजेक्ट हो गया है, ये रिकमेंडेड है। मगर कोई पुराना प्रोजेक्ट में आप लोग इसको मत कीजिए, क्योंकि आप लोग जब इसको करोगे इसमें दिक्कत हो जाएगा और इसका सैंपल और टेम्पो चेंज होने से पिच का प्रॉब्लम हो जाएगा और स्केल में नहीं बजेगा, ठीक से rhythm में नहीं बजेगा, तो पर्टिकुलर जो बीपीएम में आप लोग काम किया था वो बीपीएम में नहीं, नहीं बजेगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जब कोई भी काम करोगे तो शुरू से ही एकदम प्रोजेक्ट सेटअप सेटअप करके करना चाहिए, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये हो गया एक नंबर पॉइंट जो हमको एक्चुअली कुछ कुछ लोगों ने मैसेज किया है तो हम दिखा रहे हैं पर्टिकुलरली कमेंट सेक्शन जो किया है एन टी टू का, एन टी टू ए के बारे में बोला है, ठीक है हम बोलेंगे। तो ये बोला है सर 44 Sample rate पर काम करता हूँ, बट आ, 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 काम करता करता हूँ तो ठीक बचता है, मगर 48 Sample rate करता हूँ तो, तो मिक्स rhythm जो यूज़ करता है वो टेम्पो का बाहर बजता है, क्यों? तो ये ये वाला प्रॉब्लम हम ऐसा इसको इसका ऊपर ही बोला है। Thank you video अच्छा, thank you video clarity is video clarity is poor ये बोला है, ठीक है। वीडियो क्लैरिटी हो सकता है poor, very sorry for this. और उसके बाद और कोई जैसे कि सर इस इस तरह के सेटिंग करने के लिए मोर देन टू आउटपुट वाला साउंड कार्ड ज़रूरी है या focusrite two I to भी हो सकता है। देखिए साउंड कार्ड के बारे में जो हम बोला है ऑलरेडी ट्यूटोरियल दिया है, साउंड कार्ड कोई भी आप लोग ले सकते हो, प्रॉब्लम नहीं है। साउंड कार्ड का जो डिटेल वीडियो दिया है वो थोड़ा एक बार देख लेना, और डिटेल वीडियो में आप लोगों को आ, हम लोग बो, हम बोला है जैसे किस टाइप का साउंड कार्ड आप लोगों को लेना चाहिए एज पर योर बजट, ठीक है। बजट का हिसाब से आप लोगों का जो बजट है उसका हिसाब से किस टाइप का साउंड कार्ड अच्छा होगा तो उसमें मिल जाएगा। नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम दिखाएंगे जैसे कि इतना सारा लोग जो बोलते हैं बेसिकली कितना इफेक्ट प्लगइन, कौन सा कौन सा इफेक्ट प्लगइन हम लोग मिक्स मास्टर के लिए यूज़ करेंगे और कौन सा कौन सा इफेक्ट इफेक्ट प्लगइन का क्या क्या पैरामीटर होना चाहिए पर्टिकुलरली मिक्स मास्टर के लिए। एज पर माई ओपिनियन हम कोशिश करेंगे आप लोगों को दिखाने के लिए। बड़ा वाला कुछ प्रोजेक्ट भी है जो मिक्स चल रहा है अभी, उसका वो रिलीज़ हो जाने के बाद हम उसको ऊपर चालू करेंगे। और उसका साथ साथ आ, जैसे कि जब आप लोग MIDI Programming करते हो, मिडी प्रोग्राम कितना आसान आसानी से कर सकते हो पर्टिकुलरली वो हम लोग देखेंगे। जैसे कि कुछ कुछ लोग ऐसा करते हैं मिडी मिडी तो प्रोग्रामिंग करते ही है, मगर प्रॉपर टेक्निक में अगर करोगे तो आप लोगों का टाइमिंग ऑलमोस्ट हाफ हो जाएगा। मतलब एक घंटा में अगर एक कंप्लीट प्रोजेक्ट आप लोग करोगे तो 10-15 मिनट 20 मिनट में कंप्लीट हो जाएगा अगर प्रॉपर टेक्निक में करोगे तो। तो वो थोड़ा हम दिखाएंगे। उसका साथ साथ मिक्स mastering का भी हम लोग कुछ ऐसा इफेक्ट प्लगइन बोलेंगे जो इफेक्ट प्लगइन डालने से आप लोग महसूस कर पाओगे जैसे कि हाँ कुछ चेंज हुआ है, चेंज हुआ है और इसका पैरामीटर क्या क्या काम करता है उसके ऊपर हम लोग बोलेंगे। तो आज के लिए यही है। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. Actually आप लोग थोड़ा सा नया प्रोजेक्ट में काम करिए, जो हम लोग जो हम रिकमेंडेड बोला है उसके ऊपर काम करिए। और ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है ऑडियो कनेक्शन सेटिंग। कभी भी ये कंट्रोल रूम का अंदर जो मॉनिटर ऑप्शन है ये वन टू आउटपुट अगर नहीं होगा तो आप लोगों का कोई भी प्रीव्यू नहीं मिलेगा। तो ये देख के करिए, क्योंकि ये आउटपुट नहीं भी चलेगा, मतलब नहीं भी सिलेक्टेड है तो कोई दिक्कत नहीं है, मगर कंट्रोल रूम का अंदर जो मॉनिटर आउटपुट है ये होना चाहिए। नहीं तो क्या होगा, आप लोगों का प्रोजेक्ट का कोई प्रीव्यू नहीं मिलेगा, सिंगर का कानों में इफेक्ट का साथ कोई आवाज़ नहीं जाएगा, क्लिक वॉल्यूम नहीं आ सकता है, तो ये प्रॉब्लम हो सकता है। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. Next video जल्दी लेके आ रहा है, तब तक के लिए आप लोग इसको देखिए। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल और शेयर द वीडियो लिंक, और अच्छा लग रहा है तो कमेंट कीजिए, लाइक करिए, उसका साथ साथ शेयर करना ना भूलिए। Thank you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए साउंड नॉलेज को और करें अपने Music कॉम्पोजिशन का सपना साकार। Download the app now.